हेलो दोस्तो हमारे यूट्यू चैनल राज बनस्पती में आज फिर से श्वागत है दोस्तो आज हम एक नई वीडियो के साथ आपके समझ छाजिर है दोस्तो आज हम एक ऐसे ही दिब और चमतकारिक जड़ी बूटी के बारे में बात कर रहे हैं दोस्तो आपने देखा जरूर होगा और आप पैचान जरूर जाएंगे कि यह क्या है तो आईए दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं जामुन की तो दोस्तो आपने जामुन को खाया जरूर होगा और दोस्तो आप इसके बारे में और अधिक गोड नहीं जानते तो दोस्तो आज हम आपको इसके वारे में कुछ ऐसे ही फैदे के वारे में अबगत कराएंगे और दोस्तो इसकी जानकारी देंगे दोस्तो आईए इसको खाने के फैदे के वारे में जानते हैं दोस्तो जामुन खाने के फैदे हीमो गलॉबिंग में सुदार करता है हम उन खाने से सरीर में हीमोगलोविन का इस्तर बढ़ता है दोस्तो बजन घटाने में मददगार है सांस समंदी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है तो दोस्तो आईए जानते हैं कि यह कैसे और किस पिरकार इस्तेमाल करना चाहिए दोस्तो जिस से हमें इसका लाब मिल सके तो आज हम आपको अबगत कराएंगे दोस्तो अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो किरप्या चैनल को लाइक और सस्क्राइब करें जिस से हमारा मोटिवेट बढ़ता रहे दोस्तो गर्मियों में जामुन खाने से होते हैं अनगिनत फैदे दोस्तो डाइबिटीज के रोगियों के लिए यह है बरदान दोस्तो जिन लोगों को गठिया, हिर्दे सम्मंदी, अर्थराइटिस और डमा, अस्तमा जैसी समस्या होती है उनके लिए गर्मी का महिना साल सबसे कठें समस्यां में से एक होता है हवा में बढ़ते पॉलिन प्रदूसर और तापमान के साथ लोग पेट सम्मंदी समस्याएं, सांस सम्मंदी समस्याएं, हिर्दै संकरमण का अनभौ करते हैं हाला कि गर्मी की एक सबसे अच्छी बात उसके फलों में होती है तो दोस्तो जामुन एक काले आलू वुखारे जैसा फल है दोस्तो बहुत पोसर संपन होता है और गर्मियों में महीनों में ब्यापक रूप से बाजार में उपलब्ध होता है कई भी सेशक गर्मियों में जामुन खाने की सला देते हैं तोस्तों जामुन एक रसीला फल है जिसे खाने के बाद प्यास कम लगती है इसके साथ ही ये इसकिन को हाइडरेट रखने में मदद करता है ये डायबिटीज रोगियों के लिए भी काफी फैदे वंद होता है दरसल जामुन में केलसियम, आइरन, मेगनीसियम, फासपोरस, सोडियम, विटामिन सी और भरपूर मात्रा में विटामिन B जैसे थियामीन, राइवोफलेमीन और फॉलिक एसिड, नियासीन, विटामिन V6 आदि पाये जाते हैं तो आईए जानते हैं इसको खाने के फैदे के बारे में तो दोस्तो सबसे बड़ा फैदा है हीमोगलोबिन में सुदार करता है तो दोस्तो जामुन खाने से सरीर में हीमोगलोबिन का इस्तर बढ़ता है जामुन में विटामिन C और आईरन की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो हमारे सेयत के लिए काफी भैदे बंद होता है जामुन हीमोगलोबिन की संक्या बढ़ाने के साथ साथ आपके सरीर में सबी यंगों तक खून और ऑक्सीजन पहुचाने का काम भी करता है जामुन में मौजूद आइरन खून को साफ करने में मदद करते हैं दोस्तो दूसरा फैदा है इसका वजन घटाने में जामुन की पत्तियां और इसका च्छाल मसूदों की समस्यां को दूर करने में भी मदद करते हैं क्योंकि इसमें एंटी ओक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है और इसमें कैलोरी मात्रा कम होने से ब्लेट प्रेशर को नियंतरत करता है और बजन घटाने में मदद करता है दोस्तों तीसरा इसका है सांस सम्मंदी समस्यां को बहुत ही फैदेबंध है लोगों को सांस सम्मंदी समस्यां की उच्च जोखम को सामना करना पड़ता है जामुन फल सांस सम्मंदी समस्याओं के इलाज के लिए प्रिकित एंटिवायटिक के रूप में काम करता है इस से एंटिवायटिक गुड होते हैं और इसलिए इह सामान फिलू जुखाम खांसी का इलाज भी कर सकता है आप इसे इसमूदी बनाकर अस्तमा और ब्रॉंकायटिस का इलाज भी कर सकते हैं दोस्तो चोथा है इसका आपको मोहासे होते हैं या कील मोहासे या तचाक सम्मंदी कोई इंफेक्शन होता है उसमें मदद करता है दोस्तो जामुन में एस्ट्रीजेंट गुड होते हैं जो आपकी तचा से कील मोहासे को दूर करता है जो आपको जामुन का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इहें आपकी इसकिन को तरो ताजा और साफ रखने में मदद करता है और इसकिन को डिटॉक्सी फाई करता है दोस्तो पांचमा इसका है हार्ट प्रॉबलम अगर किसी को हिर्दे समंदी कोई रोग है तो दोस्तो इहें बहुत ही कारगर है जामुन आपके दिल के ल कि जाडियों को दूर किया जा सकता है एक फिलों को आसान करता है ताकि उसमें किसी भी परिकार का खत्रा ना हो दोस्तो छटमा फैदा है डाइबिटीज के लिए अगर किसी को सुगर जैसी समस्या है तो दोस्तो जामुन सुगर के लच्छणों को ठीक करता है अगर आपको अधिक प्यास लगती है तो आप जामुन का सेवन कर सकते हैं गर्मियों में इसे डी हाइडरेशन की समस्या से रहात मिलती है और इसमें glycemic index होता है दोस्तो जो blood sugar label को सामान रखता है और diabetes के इलाज के लिए पेड़ के वीज, छाल और पतियों का उपियोग किया जा सकता है दोस्तो इहें भी रोग ठीक करने में काफी लाबदायक होता है दोस्तो तो आपको करना क्या है जामुन की छाल और जामुन के बीज और पतियों को छाव में सुखा कर और इसका चूड बना लें और सुबह साम इसको खाली पेट लेने से आपका सुगर लेविल सामान हो जाता सातमा है दोस्तों इनफेक्षन अगर ऑगर दोस्तों किसी भी सिव्य कर गया है रही में जामुन में मैलिक एसिड, टैनिन, गैलिक एसिड तथा आकसिलेक एसिड और वेट्यूलेक एसिड मौजूद होते हैं जो यह संकरमण से दूर रखने में मदद करते हैं तो दोस्तों यह थे जामुन खाने के फैदे तो दोस्तो वीडियो पसंद आई तो लाइक और सस्क्राइब करें और मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ जै हिन जै भारत